नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़ेंगी या प्रयागराज या फूलपुर से या किसी सीट को चुनेंगी, इस पर मंथन शुरू हो गया है। पार्टी उनके लिए प्रदेश की पांच सीटों पर होमवर्क में जुटी हुई है। हालांकि प्रदेश नेतृत्व की पहली प्राथमिकता वाराणसी है, ताकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीधे चुनौती दी जा सके। तो वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी के अमेठी तो सोनिया गांधी के रायबरेली से चुनाव लड़ने की तैयारी शुरू हो गई है। आपको बता दें, अभी तक कांग्रेस के अंदर खाने में ये कयास लगाए जा रहे थे कि सोनिया गांधी खराब स्वास्थ्य की वजह से चुनाव मैदान में नहीं उतरी तो रायबरेली से प्रियंका गांधी मैदान में आ सकती है। अब इसी तरह अदालत के आदेश के चक्कर में अमेठी के से राहुल गांधी के बजाय प्रियंका गांधी के मैदान में उतरने की संभावना जताई जा रही थी, लेकिन अब राहुल गांधी के चुनाव लड़ने की तस्वीर साफ हो गई है। उनके अमेठी से चुनाव मैदान में उतरने की प्रबल संभावना है और दूसरी तरफ रायबरेली में सोनिया गांधी के चुनाव लड़ने की तैयारी शुरू हो गई है। स्थानीय कार्यकर्ता बुधवार तैयारी में जुट गए हैं। वो सोनिया गांधी के नाम पर प्रचार भी शुरू कर दिए हैं। अब इस बीच सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी कांग्रेस की परंपरागत सीटों पर प्रत्याशी नहीं उतारने के संकेत दिए हैं। अब माना जा रहा है कि गांधी परिवार के सदस्यों की समाजवादी पार्टी दिल खोलकर समर्थन करेगी। अब ऐसे में निगाहें प्रियंका गांधी पर टिकी हुई हैं। पार्टी सूत्रों के कहना है कि ने, प्रदेश नेतृत्व प्रियंका गांधी के लिए प्रदेश की पांच सीटों पर होमवर्क कर रहा है। इसमें वाराणसी को पहले, फूलपुर को दूसरे और प्रयागराज को तीसरे स्थान पर रखा गया है। अब इन सीटों से कांग्रेस का गहरा नाता रहा है। फूलपुर से खुद प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू तीन बार सांसद रहे हैं। सोलहवीं चुनाव में सिर्फ दो बार बीजेपी को जीत मिली है। सात बार कांग्रेस, छह बार सपा और एक बार बसपा और दो बार जनता दल का कब्जा रहा है। अब इस तरफ प्रयागराज में सात बार कांग्रेस सांसद रहे हैं और चार बार बीजेपी काबिज रही है। आपको बता दें, वाराणसी भी कांग्रेसियों का गढ़ रहा है। यहां से चुनाव लड़ने पर पूरे देश की निगाहें टिकेंगी। अब इन तीन सीटों के अलावा दो सीटें अभी तय नहीं की गई हैं और इस तरह पांच सीटों का पूरा डेटा तैयार कर केंद्रीय कार्यालय को भेजा जाएगा। इसमें जीतने की गुंजाइश ज्यादा होने की वजह भी बताई जा रही है और इसके लिए पार्टी आंतरिक रूप से संबंधित सीटों का सर्वे भी कराएगी ताकि सर्वे डेटा के जरिए केंद्रीय मुख्यालय को जीत ले को लेकर मुतमईन किया जा सके। आपको बता दें, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय का कहते हैं कि वो चाहते हैं कि प्रियंका गांधी वाराणसी से चुनाव लड़े। यहाँ का समीकरण माकूल है। अगर यहाँ वो नहीं लड़ती हैं तो दूसरे जिस भी सीट पर उनका इच्छा होगी वहां से चुनाव लड़ाया जाएगा। संगठन पूरी रणनीति से उन्हें न सिर्फ चुनाव लड़ाएगा बल्कि जीत भी दर्ज कराएगा। ये लोकसभा चुनाव कई तरह के अहम बदलाव का गवाह बनेगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।